नमो नारायण। जय गौ माता, वंदे मातरम, मां भारती को प्रणाम और पुनः हृदय से ओम शम शनिश्चराय नमः। कैसा रहेगा मई 2021 का महीना, इस प्रोग्राम में आप सभी का स्वागत है। मई 2021 बारह के बारह राशियों के लिए कैसा रहेगा, इस विचार को लेकर आपके सामने उपस्थित हूं ग्रह नक्षत्रों की गणना के हिसाब से। मई माह की नक्षत्र गणना इस प्रकार है। इस माह का आरंभ जो पहली तारीख है वो मेष लगन में सूर्योदय हो रहा है। लगन में सूर्य और शुक्र, चंद्रमा धनुराशि नवम भाव में, मंगल मिथुन राशि तीसरे भाव में, बुध राहु के साथ दूसरे भाव में, बृहस्पति कुंभ राशि ग्यारहवें भाव में, शनि स्वराशि मकर में दसम भाव में, केतु वृश्चिक राशि अष्टम भाव में। शनि और मंगल का षडाष्टक योग, बुध और राहु का और शनि के साथ नवम पंचम योग, और बृहस्पति और मंगल का नवम पंचम योग, मंगल और केतु का षडाष्टक योग और सूर्य शुक्र और केतु का षडाष्टक योग। जिस तरह के ग्रह योगायोग है, संपूर्ण राष्ट्र के अंदर एक नई जागृति आएगी, व्यक्ति स्वयं सतर्क रहना शुरू करेगा। ग्रह योगायोग बहुत अनुकूल है, लेकिन जब जब राहु के साथ संबंध बनता है और जब जब सूर्य और केतु का संबंध बनता है, तब तक कोई न कोई कोई न कोई महामारी संपूर्ण विश्व को प्रभावित करती है। तो महामारी को लेकर भी थोड़ी सी सावधानी अपेक्षित है, परंतु समय राष्ट्र के लिए अनुकूल है। राजनीतिक मंच पर आक्रामक अखाड़े बने रहेंगे, फिर भी राष्ट्र में एक नई सोच उत्पन्न होगी जिससे राष्ट्रीय एकता को बल मिलेगा। शत्रु भाव रखने वाले राष्ट्र एवं विघटनकारी आतंककारी शक्तियां छिन्न-भिन्न होगी, आर्थिक स्थिति मजबूत होगी, जनता को राहत मिलेगी। तो जो नक्षत्र गणना है मई महीने की, वो जो साधारण जनता है, शासन उसको पूरा सहयोग करेगा। सरकार की तरफ से जो अंतिम लाइन वाले लोग हैं, जो बीपीएल कहते हैं, बिलो पॉवर्टी लेवल, उनके लिए नए नए रोजगार के साधन, आर्थिक पक्ष सुदृढ़ होगा, बहुत अच्छे। लेकिन कुछ गणनाएं इस तरह की है, वो ये संकेत दे रही कि हमें कोरोना वायरस से सावधान तो रहना पड़ेगा। दो गज की दूरी और मास्क जरूरी है, ध्यान रखना भाई। अपने अपने को घर में रखना बहुत जरूरी है, ज्यादा लोगों से नहीं मिले। और सरकार की गाइडलाइन के साथ साथ स्वयं को भी विचार करना होगा कि ये वायरस नुकसान दे सकता है, इसलिए मास्क लगाना, प्रकृति के साथ रहना बहुत जरूरी है। पानी ज्यादा से ज्यादा पियो और गुनगुना पानी सेवन करना बड़ा शुभ रहेगा।
मई का महीना अपने आप में बड़ा शुभ है, क्योंकि इस महीने में 14 मई को अक्षय तृतीया का अभूतपूर्व कल्याणकारी पर्व है। और अक्षय तृतीया जिसका कभी क्षय नहीं होता है, अक्षय तृतीया का अद्भुत त्यौहार है और ये अद्भुत साया भी है। अक्षय तृतीया का पूजा का जो मुहूर्त है वो सुबह पांच बजकर चालीस मिनट से लेकर दोपहर बारह बजकर पंद्रह मिनट तक है। अक्षय तृतीया यानी जिसका कभी क्षय नहीं होता, इसलिए 2021 अक्षय तृतीया का अद्भुत त्यौहार अपने आप में बड़ा अलौकिक है। इस दिन सूर्य और चंद्रमा दोनों ही ऊंच के हैं भाई। ज्योतिष के दृष्टिकोण से महत्वपूर्ण माना गया है 14 मई 2021। यह दिन नर और नारायण के अवतार का दिन है। इसी दिन भगवान परशुराम का अवतार हुआ था और हयग्रीव का अवतार भी ये इसी दिन हुआ था। शास्त्रों के अनुसार अक्षय तृतीया की बेला में त्रेतायुग का प्रारंभ हुआ और सतयुग की समाप्ति। त्रेता और सतयुग की संधि यानी साक्षी तिथि है और जनमानस के लिए बहुत अद्भुत तिथि है। महाभारत के अनुसार इसी दिन भगवान सूर्य ने पांडवों को अक्षय पात्र प्रस्तुत किया था। भगवती दुर्गा ने इसी दिन महिषासुर का वध किया था और अक्षय तृतीया का ही दिन था जब भगवान श्री कृष्ण और सुदामा का मिलन हुआ था। तो भाई मई का महीना अपने आप में बहुत अद्भुत है। मैं मई के महीने में बारह के बारह राशियों पर ग्रह नक्षत्रों का क्या प्रभाव रहेगा ये तो बताऊंगा बताऊंगा, इसके साथ में अक्षय तृतीया पर धन संबंधी परेशानियों का निवारण कैसे हो वो सारे उपाय बताऊंगा। वे लोग जो शादी विवाह के मसले को लेकर बहुत परेशान हैं उनके लिए उपाय बताऊंगा। कर्जा बहुत रहता है, मुक्ति का उपाय बताऊंगा। पारिवारिक सुख शांति का उपाय बताऊंगा। नौकरी और परिवार में सुकून कैसे रहे ये भी उपाय। अक्षय तृतीया पर अद्भुत उपाय लेकर आया हूं बारह के बारह राशियों का। अक्षय तृतीया के इस पावन पर्व पर अपने घर में भगवान श्री विष्णु माधव की मूर्ति का जल गंगा जल से पवित्र करने के बाद पीले पुष्प अर्पित करिएगा। उस दिन ओम नमो भगवती वासुदेवाय नमः इस मंत्र का जाप करिएगा, आपका कल्याण होगा। अक्षय तृतीया यानी 14 मई 2021 अपने आप में अभूतपूर्व तिथि है, कल्याणकारी तिथि, क्योंकि इस दिन पितृ तर्पण के लिए बहुत शुभ दिन माना गया है। अति पावन तिथि है पितृ तर्पण के लिए। इस दिन श्राद्ध करने से पितरों का आशीर्वाद प्राप्त होता है। जौ, गेहूं, चना, चावल, सत्तू, दही, दूध से बने पदार्थ पितरों के नाम पर जरूरतमंद व्यक्ति या ब्राह्मणों को दान देना बड़ा शुभ माना गया है। और ये वही दिन है जिस दिन बद्रीनाथ के कपाट खुलते हैं। संपूर्ण मनोकामनाओं के हिसाब से, अखंड सौभाग्य के हिसाब से संतान सुरक्षित रहे और घर में सुख और सौभाग्य की वृद्धि हो, अद्भुत बारह के बारह राशियों के लिए उपाय लेकर आया हूं अक्षय तृतीया पर। कैसा रहेगा मई का महीना, और मई के महीने में धन की बरसात हो, मां घर लक्ष्मी आए और संतान को सुख की प्राप्ति हो, शादी विवाह के मसले हल हो और सौभाग्य में वृद्धि हो। अद्भुत बारह के बारह राशियों के लिए उपाय भी लेकर आया हूं। तो कैसा रहेगा बारह के बारह राशियों के लिए मई का महीना और अक्षय तृतीया में आपकी मनोकामना की कैसे पूर्ति हो, हर राशि का अलग-अलग उपाय भी बताऊंगा। नमो नारायण, नमो नारायण, नमो नारायण। अब मैं राशियों पर आता हूं। अब बात करते हैं मकर राशि वालों के लिए कि मई 2021 ग्रह नक्षत्रों की गणनाओं के हिसाब से मकर राशि वालों के लिए ये महीना कैसा रहेगा। राशिफल पे आऊं इससे पहले मकर राशि वालों के लिए कुछ बातें हैं जो मेरे जीवन के अनुभव की है, आपके सामने रखना मेरा फर्ज और धर्म भी है। मानो न मानो आपकी मर्जी है। मकर राशि का स्वामी शनि है और राशि अधिपति शनि होने के कारण मकर राशि वालों का जो स्वभाव है उस पर कुछ बातें कहना चाहता हूं, चाहे वो पुरुष हो चाहे महिला हो। मकर राशि के जातक विशेषता इतिहास और पुरानी चीजों के प्रति विशेष लगाव और रुचि रख, रखते हैं, ऐसा देखा गया है। शारीरिक क्षमता और मानसिक बुद्धि बहुत तेज होती है मकर राशि वालों की, और ये कभी मेहनत से जी नहीं चुराते, परिश्रम से जी नहीं चुराते। हाँ, स्वभाव में कंपटीशन है, ईर्ष्या है, लेकिन मेहनत से कभी जी नहीं चुराते। इनकी विचारधारा दूसरों से भिन्न होती है। निजी प्रतिष्ठा और सामाजिक स्थिति इनके लिए बहुत महत्व रखती है और जीवन की वास्तविकता इनको पसंद होती है। ये यथार्थवादी दृष्टिकोण रखते हैं। इनका लक्ष्य सदा आगे बढ़ना होता है और अपनी लक्ष्य की पूर्ति के लिए वे अपने आसपास के व्यक्तियों से भरपूर सहारा लेते हैं और सहारा देते भी हैं। सम्मान से जीने की चाहत और गंभीरता दोनों ही इनमें अधिक मात्रा में होती। अपने सम्मान से सम-, समझौता नहीं करते और अपनी गंभीरता नहीं छोड़ते। यदि एक बार अपना लक्ष्य निर्धारित कर लेते हैं फिर पीछे मुड़कर नहीं देखते। जिसका साथ देना है फिर देना है, फिर हानि हो या फिर लाभ हो। और समाज क्या कहेगा इसकी इनको परवाह नहीं होती। समाज की लोगों की नजरों में उनकी छवि, छवि किस प्रकार की बनी इस बात का उन्हें विशेष ख्याल नहीं होता है। लक्ष्य पर ध्यान होता है, जिसके साथ है उनके साथ है। मकर राशि वालों, स्वास्थ्य पे कुछ बातें कहना चाहता हूं। जीवन का जो प्रारंभिक भाग है उसमें आपको बीमारियों का भय रहता है और मकर राशि काल पुरुष के घुटनों और हड्डियों का प्रतिनिधित्व करती है। हड्डियों संबंधी बीमारी से मकर राशि वालों को सदा सावधान रहना चाहिए। खान पान पर थोड़ा सा ध्यान देना चाहिए। मोटापा बढ़ सकता है, इस बात का भी ध्यान रखना चाहिए। ज्यादा नम और ज्यादा ठंडे स्थानों में रहना मकर राशि वालों के लिए अच्छा सिद्ध नहीं होता है।
और ऐसे स्थानों पर रहने वाले लोगों को स्वास्थ्य संबंधी कोई ना कोई कोई ना कोई प्रॉब्लम हमेशा देखी गई है। नेगेटिव थॉट बहुत जल्दी आ जाते हैं, इससे इनको बचना चाहिए, क्योंकि नेगेटिव थॉट, निराशावादी प्रवृत्ति के विचार इनके स्वास्थ्य पर तुरंत प्रभाव डालते हैं। उदर संबंधी प्रॉब्लम, स्किन संबंधी प्रॉब्लम या शुगर या हाई बीपी या लो बीपी है तो चिकित्सा में कभी लापरवाही नहीं करना चाहिए। और ये संभावनाएं इस राशि के जातक जातिकाओं को बनती है। अपनी दृष्टिकोण में परिवर्तन लाने का प्रयास जरूर करना चाहिए। आंखों संबंधी परेशानी हो नहीं हो, इस पर भी ध्यान देना चाहिए। कमर, टांगे और दुर्घटनाओं के प्रति विशेष सावधान रहना चाहिए मकर राशि वालों के लिए। कभी-कभी ये देखा गया कि निराशाओं से, परेशानी से उबरने के लिए ये मादक द्रव्यों का सहारा ले लेते, नशा का सहारा ले लेते, जो इनके लिए जीवन के लिए बहुत बड़ा कलंक है और इससे इनको बचना चाहिए। ऐसा जीवन में देखा गया, वही बात मैं आपके सामने रखा हूँ, मानो न मानो आपकी मर्जी। अब मैं आपसे बात करना चाहता हूँ कि ये जो मई 2021 है, ये महीना आपके लिए नक्षत्र गणनाओं के हिसाब से कैसा रहेगा। मकर राशि का राशि अधिपति स्वामी स्वराशि मकर में लगन भाव से गोचर कर रहा है। सूर्य शुक्र के साथ मेष राशि चतुर्थ भाव से गोचर कर रहे हैं और सूर्य 15 मई को वृषभ राशि पंचम भाव में आ जाएंगे। 4 मई को सूर्य स्वराशि वृषभ में पंचम भाव से गोचर करेंगे और 28 मई को शुक्र मिथुन राशि छठे भाव से गोचर करेंगे। चंद्रमा धनु राशि 12वें भाव, मंगल मिथुन राशि छठे भाव, बृहस्पति कुंभ राशि दूसरे भाव से गोचर करें। राहु बुध के साथ वृषभ राशि पंचम भाव में गोचर कर रहे हैं और केतु वृश्चिक राशि 11वें भाव में गोचर कर रहे हैं। ये है ग्रहों का भ्रमण काल। अब ये भ्रमणकालीन ग्रह शिक्षा के हिसाब से, कामकाज के हिसाब से, रोजगार के हिसाब से, नौकरी के हिसाब से, व्यवसाय के हिसाब से, आर्थिक दृष्टिकोण से, परिवार और स्वास्थ्य के हिसाब से कैसे रहेंगे, इस विषय पर चर्चा कर रहा हूं। और सबसे पहले शिक्षा के दृष्टिकोण से मकर राशि के विद्यार्थियों के लिए शिक्षा के दृष्टिकोण से मई का महीना अच्छा रहेगा। कोरोना काल है, स्कूलें बंद है और सारे ऑनलाइन स्टडी हो रही है। ऐसी अवस्था में पढ़ाई में लापरवाही नहीं करें। सफलता है, शिक्षा संबंधी बाधाओं से मुक्ति मिलेगी, पढ़ाई में मन लगेगा, स्मरण शक्ति आपकी अच्छी होगी और परीक्षा परिणाम भी ठीक रहेंगे, लेकिन लापरवाही नुकसान दे सकती है। कुछ नया सीखने की ललक अद्भुत रहेगी और मेहनत और परिश्रम का फल अवश्य मिलेगा। परीक्षा में मनोनुकूल परिणाम प्राप्त होंगे और युवाओं को कैरियर की दृष्टि से यह महीना पूर्ण लाभ का संकेत है। तो शिक्षा और कैरियर के दृष्टिकोण से विद्यार्थी और युवाओं के लिए मई का महीना ठीक रहेगा। लेकिन क्योंकि ये कोरोना वायरस है, घर से कम बाहर निकले, सार्वजनिक स्थानों पर कम जाएं, पढ़ाई पर ध्यान दें, रात्रि भ्रमण नहीं करें, आपके लिए अच्छा रहेगा। नमो नारायण। व्यवसाय, कामकाज, आर्थिक दृष्टि, नौकरी के हिसाब से मैं बात करूं तो मकर राशि वालों के लिए मई का महीना कारोबार में उन्नति, नौकरी में सफलता और कामकाज में प्रगति का पूर्ण अवसर देगा। मकर राशि वालों के लिए दूसरे भाव में बृहस्पति का गोचर और पंचम भाव में वृषभ राशि में राहु बुध की युति व्यवसाय और कामकाज और आर्थिक लेन देन और नौकरी के हिसाब से अच्छा संकेत दे रही। कारोबार में लाभ प्राप्ति के स्रोत बढ़ेंगे, कार्य कार्य क्षेत्र में आपका प्रभुत्व बढ़ेगा, मान सम्मान और वर्चस्व की प्राप्ति होगी और आपकी छवि में सुधार होगा। आपकी कला और कार्य क्षमता की गुणवत्ता का विकास होगा, मनोबल उत्तम बना रहेगा, आशावादी और सकारात्मक सोच का लाभ मिलेगा। आपको अपने सहकर्मियों और वरिष्ठ अधिकारियों से सराहना और सहयोग की प्राप्ति होगी, धन लाभ मिलेगा। जिससे कि घर योगायोग है मकर राशि वालों, थोड़ा सा धैर्य रखो, लॉकडाउन की वजह से विचलित नहीं होना, रास्ते खुलते हुए नजर आ रहे, आपके ऊपर निराशा हावी नहीं हो, इस बात पर विशेष ध्यान देना। गोचरीय संकेत दे रहा है कि धन कहीं से भी मिले, मिलेगा जरूर। हाँ, थोड़ा सा कर्जा बढ़ता हुआ नजर जरूर आ रहा है, लेकिन ये कर्जा उतरेगा, समय का वेट करिए। उन्नति के अवसर प्राप्त होंगे। शत्रु पक्ष मुंह की खाएगा और नौकरी करने वालों के लिए समय अच्छा है। किसी प्रकार की विशेष परेशानी नौकरी में नजर नहीं आ रही। साथियों और बॉस के साथ काम करने का अवसर मिलेगा और संबंध बड़े मधुर रहेंगे और मनोवांछित सफलताएं मन को प्रसन्नता प्रदान करेगी। नौकरी में तरक्की का अवसर मिलेगा और आर्थिक लाभ। मेडिकल का क्षेत्र, कंस्ट्रक्शन का क्षेत्र, जमीन जायदाद का क्षेत्र, ट्रांसपोर्ट का क्षेत्र, लोहा उद्योग, या फिर आप लेबर वर्क करते हैं, लोगों को कामों पे लगाना वगैरह, या सोशल मीडिया पर आपका कोई भी नेटवर्किंग बिजनेस है, तो समय अनुकूलता का संकेत दे रहा है। हाँ, एक बहुत जरूरी बात है मकर राशि वालों, 14 मई से 30 मई के बीच में कोई विवादित जमीन जायदाद का सौदा आता है तो लीगल प्रोस्पेक्ट देखना बहुत जरूरी है, कानूनी दांव पेच को देखना बहुत जरूरी है। नमो नारायण। सामाजिक और पारिवारिक दृष्टिकोण से मकर राशि वालों के लिए स्वयं आपकी वजह से पारिवारिक व्यवस्था ठीक रहेगी, पारिवारिक वातावरण ठीक रहेगा, क्योंकि आप परिवार के साथ खड़े रहेंगे। हाँ, परिवार के लोगों की अपेक्षा आपके प्रति बहुत रहेगी। आप कितना भी कर लें फिर भी कहीं न कहीं कहीं न कहीं परिवार वाले कमी जरूर निकालेंगे, इसलिए धैर्य से काम करना। वैसे छोटे भाई बहनों का सहयोग अच्छा रहेगा और उनके सहयोग से अनावश्यक परेशानी से मुक्ति मिलेगी। जीवन साथी का पूर्ण सहयोग प्राप्त होगा। जीवन साथी कंधा से कंधा मिला के आपके साथ चलेगा और दाम्पत्य जीवन में अनुकूलता भी आएगी। लेकिन जीवन साथी के स्वास्थ्य को लेकर मकर राशि वालों किसी तरह की लापरवाही अच्छे परिणाम नहीं दे रही है। आप अपने जीवन साथी के स्वास्थ्य को लेकर विशेष सावधानी और चिकित्सा पर लापरवाही नहीं बरतेंगे तो बहुत अच्छा रहेगा। और जीवन साथी को समय देना बहुत जरूरी है, जीवन साथी को समय देना बहुत जरूरी है। परिवार के साथ आप खड़े रहेंगे, पिता का आशीर्वाद मिलेगा, स्नेह मिलेगा, लेकिन पिता के स्वास्थ्य को लेकर चिंता जरूर रहेगी। एक बहुत जरूरी बात है जो आपके लिए मई के महीने में घर में मांगलिक कार्य संपन्न हो सकते हैं और घर के मांगलिक कार्य में शादी विवाह का मसला या और ऐसा कोई भी उत्सव वगैरह हो सकता है।
उस दौरान थोड़ा सा संतुलन और धैर्य और संयम रखना बहुत जरूरी है। और ताते पाव पसारिए जाते लंबी सौड़। नमो नारायण, नमो नारायण। स्वास्थ्य की बात करूं तो स्वास्थ्य के मोर्चे पर संपूर्ण नक्षत्र गणना अनुकूलता का संकेत दे रही है। फिर भी क्योंकि कोरोना काल है भाई, सावधानी अपेक्षित है। पुरानी कोई बीमारी है तो चिकित्सा में लापरवाही नहीं बरते। वैसे देवाधिदेव शनिदेव स्वराशि में है, पुराने कष्ट से छुटकारा मिलेगा, लेकिन उदर संबंधी बीमारी, पेट संबंधी बीमारी, मोटापा, शुगर या आंखों संबंधी कोई तकलीफ है तो तुरंत तुरंत डॉक्टर से सलाह लीजिए। हाँ, सात्विक भोजन लीजिए, थोड़ा सा कम खाइए और प्रकृति के साथ रहिए। दैनिक दिनचर्या नियम समय पर खाइए और समय पर सोइए। आराम का पूरा ध्यान रखना बहुत जरूरी है। नमो नारायण। मकर राशि वालों, इस महीने विशेष कुछ बातें हैं उस पर चर्चा कर लेते हैं। वैसे कोर्ट कचहरी का कोई मामला है मकर राशि वालों तो मामले आपके पक्ष में आने की प्रबल संभावना, लेकिन एक बहुत जरूरी बात है, कोर्ट कचहरी के मसलों में लोगों पर अंधा विश्वास नहीं करना है। यदि आप व्यापार विस्तार के लिए कोई ऋण लेना चाहते हैं तो इस, इस समय प्रयास करिए, सफलता अवश्य मिल जाएगी। परंतु फिर याद दिलाना चाहता हूं कि इस महीने जीवन साथी के स्वास्थ्य को लेकर लापरवाही नहीं बरतें। पारिवारिक सदस्यों के छोटे भाई बहनों की जिम्मेदारी को लेकर परेशानी का संकेत नजर आ रहा है, थोड़ा सा ध्यान जरूर दें। ऐसा कार्य जिसका आपको अनुभव नहीं है उसमें हाथ डालने से पहले कानूनी दांव पेच, अनुभवी लोग और अपनों से बड़ों से पूर्ण सलाह मशवरा लेकर ही हाथ डालेंगे तो अच्छा रहेगा, अन्यथा अत्यधिक आत्मविश्वास गले की हड्डी बन सकती है। नमो नारायण। क्या उपाय करें? ओम शम शनिश्चराय नमः। ध्वजनी धामनी चैव कंकाली कलह प्रिया कंटकी चातुरंगी महिषी अजा ओम शम शनिश्चराय नमः। ये अद्भुत मंत्र है मकर राशि वालों के लिए, शनि पत नाम स्तुति। इस मंत्र का हर रोज 27 बार जाप करिए और श्रद्धा अनुसार साबुत उड़द अपने ऊपर से 7 बार उसारिए और लगातार हर रोज 100 ग्राम 50 ग्राम अपने ऊपर से उसार कर आप गाय को जरूर खिला लीजिएगा, जीवन खुशियों से भरा रहेगा। इस मंत्र का जाप करिएगा। मकर राशि वालों, मई का महीना आपके लिए अद्भुत भी है क्योंकि 14 मई को अक्षय तृतीया का पावन पर्व है और कैरियर, कारोबार, नौकरी, परिवार, स्वास्थ्य, जीवन की कोई भी परेशानी है, अक्षय तृतीया के पावन पर्व पर यह उपाय जीवन की सारी बाधाएं, सारी कष्ट, सारी परेशानी से आपको मुक्ति देगा। मकर राशि वालों, अक्षय तृतीया के पावन पर्व सुबह पांच बजकर पैंतालीस मिनट से लेकर दोपहर बारह बजकर पंद्रह मिनट के बीच में मिट्टी के पात्र में 800 ग्राम शहद भरकर सवा मीटर लाल कपड़े से बांध दीजिए। घर, दुकान, ऑफिस के ईशान कोण में रख दीजिए। दूसरे दिन प्रातःकाल कपड़े सहित ये पात्र किसी वयोवृद्ध व्यक्ति जिनकी उम्र 60 साल से ज्यादा है उन्हें आप जरूरतमंद व्यक्ति को दान में दे दीजिएगा, दारिद्र्य दूर हो जाएगा। ये अद्भुत है, अद्भुत है अक्षय तृतीया के पावन पर्व। ओम नमो भगवते वासुदेवाय नमः इस मंत्र का जाप, या ओम ह्रीम सूर्य पुत्राय क्लीं कृष्णाय नमः इस मंत्र का जाप करना।
अक्षय तृतीया के पावन पर्व पर भगवान लक्ष्मी नारायण का पंचोपचार पूजन जरूर करें। धूप, दीप, नैवेद्य, पुष्प और अक्षत अर्पित करिएगा और कमल का पुष्प श्री चरणों में भेंट करना बड़ा शुभ रहेगा। अक्षय तृतीया के पावन पर्व के दिन यदि आप मौन रहते हैं और उस दिन व्रत करते हैं तो आपके लिए बड़ा लाभकारी रहेगा। नमो नारायण। ये था मकर राशि वालों का स्वभाव, स्वास्थ्य और मई के महीने का राशिफल और अक्षय तृतीया के पावन पर्व पर क्या उपाय करें कि मां लक्ष्मी प्रसन्न हो और धन की आवक बढ़े। मैंने अपने विचार आपके सामने रखे, मानो न मानो आपकी मर्जी, सेकंड ओपिनियन का अधिकार आपका था, आपका है और आप ही का रहेगा। मित्रों और साथियों, राष्ट्रवासियों, कोरोना से बचना होगा, शासन के साथ कंधा से कंधा मिलाकर खड़ा रहना पड़ेगा। पूर्ण लॉकडाउन नहीं लगे इसके लिए हम सभी को सतर्क रहना पड़ेगा, सावधान रहना पड़ेगा, क्योंकि यदि पूर्ण लॉकडाउन लगता है तो हमारी आर्थिक अर्थव्यवस्था डगमगा जाएगी और हम सब लोग परेशान हो जाएंगे। और ये नहीं लगे इसके लिए हम सभी लोगों को दो गज की दूरी और मास्क जरूरी है। सार्वजनिक स्थलों पर ज़्यादा जाने से बचें, कम से कम सार्वजनिक स्थलों पर जाए, कम लोगों से मिलें और कोरोना की चैन को तोड़ने में शासन का सहयोग करें। और आपके आसपास कोई ज़रूरतमंद व्यक्ति हो उस पर जरूर ध्यान दें। कोई भूखा नहीं रहे, चाहे वो प्राणी हो चाहे पक्षी हो, कोई जीव जंतु हो, भोजन की व्यवस्था अपने सामर्थ्य के अनुसार जरूर करें। नमो नारायण, नमो नारायण। इन तीस साल में देवाधिदेव शनिदेव की कृपा से गौ माता की सेवा में लगा रहा। पिछले दो तीन सालों से मेरी परिस्थितियां इतनी अनुकूल नहीं हैं। जित, जितनी मस्ती में मैं गौ माता की सेवा करता था उसमें थोड़ा सा व्यवधान आया है। राष्ट्र में पूर्ण विश्वास है, क्योंकि लोगों ने मेरे से जब कहा कि राष्ट्र आपकी बात सुनते हैं, राष्ट्र आप पे विश्वास करते हैं, इसी विश्वास और इसी भाव के साथ आपके सामने आया कि मित्रों और साथियों, मेरी आर्थिक परिस्थिति इस समय ठीक नहीं है, मुझे गौ माता की सेवा में आपका सहयोग चाहिए। आप गौ माता की सेवा करेंगे तो मैं आपकी सेवा में हाजिर हूं, जो मैं जानता हूं। मेरे आराध्य देवाधिदेव शनिदेव और गुरु महाराज जी की दया से ज्योतिष के आसपास रहने का अवसर मिला। आपको ज्योतिषी समाधान में मेरा सहयोग चाहिए। मैं कोई प्रजापिता ब्रह्मा नहीं हूं और नहीं मैं हथेली में सरसों उगाता हूं। मैं प्रयास करता हूं, मैं आपके लिए प्रयास करूंगा ज्योतिषी समाधान के लिए। और इसकी एवज में मैंने आप लोगों से निवेदन किया था कि आप गौ माता के लिए इक्कीस सौ रुपया गौशाला में जरूर दें। आप सभी लोगों ने मेरे पे विश्वास किया और आप सहयोग कर रहे हैं, उन सभी को मैं प्रणाम करता हूं, क्योंकि जो व्यक्ति मेरी गौ माता का सेवा करता है वो इस समय मेरा भगवान है। भाई, मेरी गौ माता भूखी नहीं रहे, मेरी गौ माता को चारा मिले, और जो भी दानदाता, जो भी राष्ट्रभक्त गौ माता की सेवा करता है उनको मैं प्रणाम करता हूं। निवेदन इतना ही है कि अब गर्मी आ गई है, इस समय चारा की बहुत तकलीफ बढ़ेगी। इतना दिन तो फिर भी खेतों में थोड़ा बहुत चारा था, इस समय गर्मी आने की वजह से चारे की तकलीफ ज़्यादा नजर आ रही है। आप सभी से मेरा निवेदन है कि गायों के लिए हरा चारा मिल जाए, ऐसा कुछ प्रयास करिए। नंबर आपके सामने में है, इन नंबरों पर संपर्क करिए। मैं आपसे वीडियो कॉन्फ्रेंस में ज़रूर बात करूंगा और ये मेरा सौभाग्य होगा कि आप लोग गौ माता की सेवा कर रहे हैं, कहीं मैं आपको सहयोग करूं। जब आपको मेरी आवश्यकता पड़ेगी इन नंबरों पर मैं आपसे उपलब्ध रहूंगा। इन नंबरों पर कहकर आप समय पर समय ले लीजिए। हाँ, इतना ज़रूर है कि दो चार दिन लग सकता है क्योंकि लोग ज़्यादा रहते हैं। हर रोज़ मैं मुश्किल से दस या बारह लोगों से बात कर सकता हूँ, क्योंकि ज्योतिषी समाधान के लिए थोड़ी साधना भी चाहिए, तो मैं उसमें रहता हूँ। आप सभी से मेरा निवेदन कि आप सभी लोग शनिधाम गौशाला में सहयोग करें और उसकी एवज में Daati Maharaj आज की सेवा में हाजिर हैं, हाजिर थे और हाजिर रहेंगे। चिड़ी चौंच भर गई नदी ने घटियो नीर, परमारथ के कारण ही मानव धरा शरीर। सेवा का फल हमेशा मीठा होता है साथियों, और समय बड़ा बलवान है, समय एक सा नहीं रहता है। आज मेरी परिस्थिति है कि मैं आपसे निवेदन कर, आज तक मैंने राष्ट्र से कभी पैसा नहीं मांगा। मैंने ये जरूर कहा कि सेवा में ध्यान दीजिए, मैं भी सेवा करूं, आप भी सेवा करिए। इस समय मैं खाली वाणी से आपकी सेवा कर पा रहा हूं। मेरी आर्थिक परिस्थितियां इतनी अच्छी नहीं है कि मैं गौ सेवा के लिए खड़ा रह सकूं। गौशाला में गायों को तकलीफ नहीं आए। पुनः मेरा निवेदन कि आप सभी लोग गायों के हरे चारे की व्यवस्था जरूर करें। और इसके लिए मैंने छोटा सा निवेदन कि यदि राष्ट्र के लोग इक्कीस सौ रुपया भी गौशाला में दे देंगे तो कुछ तो मुझे सहयोग मिलेगा। जो लोग सहयोग कर रहे हैं उनको मेरा बहुत बहुत आभार, और जो लोग सहयोग के लिए आगे आएंगे, शनि भगवान के श्री चरणों में मेरी प्रार्थना कि शनि भगवान उनकी रक्षा करें, उनका जीवन सदा खुशियों से भरा रहे। मित्रों और साथियों, Daati Maharaj जीवन भर आपके आभारी रहेंगे इस सेवा के लिए। मेरी गौ माता भूखी नहीं रहे, उन्हें तकलीफ नहीं आए, थोड़ा सा प्रयास जरूर करें। नमो नारायण।